जब हम लोग इंस्टाग्राम पे कोई भी पोस्ट करते हैं और उस पे म्यूजिक लगा देते हैं तो वहां से हम वो इस्टोरी डाउनलोड करके अपने फेस्बूक ए अपर वाटसएप पे सेयर करने के लिए जब डाउनलोड करते हैं तो उसमें म्यूजिक नहीं आता है वो ज़ली वडियो को स्टार्ड करते हैं जब आम इस वीडियो में मैं आपको पताने वाला हूं के कैसे आप सेम्पल इस्टोरी अपर ईंस्टाग्राम की अगर म्यूजिक लगाते हैं तो उसको म्यूजिक के साथ म्यृजिक के साथ कैसे डूई online 10 डूआनलूड कर सकते हैं त आप बिना music के share करते हैं तो आज मैं एक tip बताने वाला हूँ आपको एक app के बारे में बताने वाला हूँ जिससे कि आप यह कर सकते हैं तो आपको play store पर simply जाना है story downloader, download कर लेना story saver इसका जो app link है वो description में मिल जागा क्योंकि ऐसे बहुत सारे fake apps बन चुके हैं पहले से तो यह app मेरे में पहले से installed है तो यहाँ पर यह update मांग रहा है, इसको मैं थोड़ी दिर बाद update करूँगा पहले आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आप इसे कर सकते हैं तो अब हम लोग चलेंगे home screen पे और यह app में search करके इसको open कर लूँगा और यहाँ पर आप देख सकते है, story downloader इसका नाम है तो इसको मैं open करता हूँ, बिल्कुल यह safe है कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें login कर सकते है, मैंने इसमें पहले से ही login कर रखा है तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो instagram की feed है, ऐसे ही आपको feed दिख जाएगी यहाँ पे अपना जो story लगा रखा हूँ, उसको download करके आपको दिखाने वाला हूँ तो yugle dragon मैंने यहाँ पे search किया है, और yugle dragon search करके आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे account आ चुका है, और यहाँ पे मैं feed, IGTV, video, story कुछ भी download कर सकता हूँ तो story में मैं जैसे आया, story highlights उपर दिखा रहा हूँ, और नीचे story जो मेरी लगी हुई है अभी तो यहाँ पे यह Justin viewer की song के साथ यह story लगी हुई है, और अब मैं यहाँ पे उपर जो right side में सबसे उपर जो icon बना हुआ है इस पर अगर download पर tap करूँगा तो यह simply download हो जाएगा music के साथ और उसके बाद मैं इस music के साथ वाली story को अगर WhatsApp या फिर Facebook कहीं भी share करना चाता हूँ story लगाना चाता हूँ, तो status update कर सकता हूँ तो इस तरीके से आप simply कर सकते हैं, बिना किसी problem के तो यह एक story थी जो मैंने कुछी पहले save की थी, तो इसमें बिल्कुल song के साथ मेरी story download हो गई मैं भी problem बहुत जादा face किया था, तो इस पर मैंने थोड़ा सा ध्यान दिया और इसका एक solution मैंने निकाल दिया है अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि किसी भी account का आप डाउनलोड कर सकते हैं, अब मैं दूसरे किसी के account से डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर row and row का account है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर simply इनकी feed, story और IGTV वीडियो कुछ भी मै डाउनलोड कर सकता हूँ, बिना किसी problem के, तो इस तरीके से यह app work करती है, multi teacher app, आप इसको try कर सकते है, app link description में है, तो उम्मीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को like जरू करें, चैनल को subscribe करें, और मिलता हूँ आप से मैं next वीडियो में, till then bye bye